लिए उतना ज़्यादा बेहतर फाइट्स हो सकते हैं अगले कुछ स्टेज में। और जहाँ तक बात करें सदर्न साइड की, टीम मेगा स्टार पूरा कंट्रोल है उनके पास सदर्न साइड का, दूर दूर तक कोई टीमें नहीं, जिसके कारण इत्मीनान से लूट करेंगे। और इनके ऊपर भी जब नज़र लेके आ रहे तो आप देखिए साउथ ईस्टर्न पार्ट में आ चुके हैं हाइड्रा और इत्मीनान से ये भी लूट करने वाले कोई चैलेंज रहेगा नहीं, बट चैलेंज रहेगा उस पहले रोटेशन के लिए। <clears throat> जैसे ही सर्कल का वो श्रिंक आएगा, आप देखिए 1400 मीटर वीकेंड ऐसे मैप में बहुत ज़्यादा होता है और चाहेंगे कि जल्द से जल्द वो लूट कंप्लीट करके सर्कल की तरफ़ भी रवाना हो।
जी हाँ ज़रूरी है कि आप सर्कल के अंदर पहुँचे और हम बात कर भी रहे थे कि विकेंडी जैसे मैप में
उनके साथ हम जाएँगे तो पता चलेगा, बट टीम हाइड्रा बहुत ही एक स्मूथ स्टार्ट की है, लूट को अच्छे तरीके से ध्यान में दिया गया। आप देखिए डीबीएस मिल चुका है, पाँच ग्रेनेड और आठ स्मोक कैरी कर रहे हैं। इससे साफ़ साफ़ हमें अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यूटिलिटीज किस तरीके से इस्तेमाल होने वाले हैं इस मुकाबले में ही। अभी दूसरा स्टेज है, इसीलिए चीज़ें बहुत ज़्यादा स्लो, बट जैसे ही हम चौथे या पाँचवें स्टेज में जाएँगे ये सारे के सारे यूटिलिटीज हमें इस्तेमाल होते हुए देखने को मिलेंगे।
जी हाँ हाइड्रा थोड़ा नज़दीक आए हैं टीम ग्लैडिएटर्स के, वो भी सेंट्रल के एरियाज की तरफ़ जाने की कोशिश करेंगे। और हम सबको पता है कि विकेंडी में वो सेंटर ओरिएंटेड गेम प्ले ही टीम के साइड से देखने को मिलता है, या तो वो सर्कल के बाहर रहते हैं या फिर सेंटर पे रहते हैं। सर्कल के बाहर ही देखने को मिल रहे हैं। वीगल्स उनके पास मौजूद है और शायद वो इस आशंका में होंगे कि क्या पता डू और डाई के तीन प्लेयर्स गए और कोई एक खिलाड़ी वहाँ पर अभी भी मौजूद हो, बट ऐसा हुआ नहीं है। डू और डाई के सारे प्लेयर्स ऑलरेडी सर्कल के अंदर जा चुके हैं। किया है जस्टिन ने खिलाड़ी को और वहाँ पे इंफॉर्मेशन दी गई, एनिमी से हेड मार्क किया गया, डैमेज भी दिया गया, बट उतना ज्यादा नहीं। और अब स्टार बॉय को ही पता चल चुका है कि इस कंपाउंड के आसपास तो नहीं आना है। व्हीकल लेकर के वापसी करने की कोशिश कर रहे हैं, जस्टिन स्पॉट करने की कोशिश, लेकिन स्टार बॉय ने पीछे जाते जाते अपने बाकी के टीममेट्स की भी जगह बता दी।
वाह,
पोजिशनिंग
काफी बढ़िया, एक साथ वो जो प्लेयर्स है वो बिल्कुल सदर्न साइड पे देखने को मिल जाएँगे, बट ये जोन भी खेल तो खेल रहा है। आप देखिए पहले एक हाथ देखने को मिल रहा है, पर टीम हाइड्रा के पास मैन एडवांटेज भी है, जोन एडवांटेज भी है, और आप एरिया देखिए कितना ज्यादा एरिया कंट्रोल हमें टीम हाइड्रा के पास देखने को मिल रहा है। इंपैक्ट क्रिएट करना चाह रहे थे टीम एक्स पार्क, वो पूरी तरीके से बैकफुट पर पुकार जो कि आखिरी खिलाड़ी थे और सर्कल को ही प्रायोरिटाइज करते हैं, बट दूसरी तरफ जस्टिन उनको डाउन किया जाएगा।
व्हीकल उठा
हाइड्रा के स्प्रे गॉड वो डेस्ट्रो को भी डाउन करेंगे और देखते ही देखते टीम ग्लैडिएटर्स उनका एलिमिनेशन भी हमें देखने को मिलता हुआ। टीम हाइड्रा इस मुकाबले में ये ड्रैगन्स आग बरसा रहे हैं और चिकन डिनर निकालने के प्रबल दावेदार।
बिल्कुल काफी स्मार्टली यहाँ पे खेला गया ईस्टर्न पार्ट का जो कॉर्नर है टी एच डब्ल्यू, इन्होंने भी अपने अगले फाइट की तरफ़ जाना बेहतर समझा, बट उससे पहले ये ग्रेनेड कुछ इस तरीके के स्मोक करना क्या चाह रहे थे, हो क्या गया, बट उसके बाद भी दो खिलाड़ियों को अमन अपने डीपीएस के साथ गिराने में कामयाब होंगे। और समाप्त की बात की जाए तो जरूर से इनका फिनिश पॉइंट कोई और भी चांस बनेगा तो वो निकाल लेगा, और एग्जैक्टली शायद वही चीजें में होते हुए देखने को मिल रहे हैं। बट इसके बाद भी अमन काफ़ी अच्छे तरीके से इस फाइट को जो लग रहा था शायद इनके अगेंस्ट जाएगा, उसे संभाला।
का शिफ्ट आया टीम हाइड्रा वो सर्कल के अंदर पहले जाना चाहते थे स्पॉट किया गया वहाँ पर एंड वहाँ पे स्पॉट करके इंस्टेंटली वो जो एक नॉक है वो निकाला गया है स्टार बॉय के ऊपर। और स्टार बॉय ही वो थे जो सर्कल शिफ्ट होते ही सबसे पहले व्हीकल के अंदर बैठे और जोन का वो एरिया एक्वायर करने के लिए जा रहे थे। और ऐसे में अब यहाँ पे पलड़ा हल्का सा भारी होता हुआ टीम क्लॉ का, हालाँकि उनको भी सर्कल के अंदर जाना है।
स्टार बॉय की बात करें, वो इन्फॉर्मेशन के लिए जा रहे हैं। हर बार आप देखिए शिफ्ट के दौरान वो आगे चले जाते हैं इन्फॉर्मेशन निकालते हैं और उसके अकॉर्डिंग बाकी प्लेयर्स भी उन्हें ज्वाइन करते हैं। बट आप देखिए वो रिवाइवल जा चुका है। ट्राई करेंगे वापसी करने की, लेकिन क्लॉ क्या इसका फ़ायदा उठा सकते हैं? क्योंकि उन्हें अभी सर्कल में जाना है। वक्त ज़्यादा है नहीं, केवल 10 सेकंड में वो सर्कल का श्रिंक आना स्टार्ट में जाने की ज़रूरत।
तो अगर आप
व्हीकल ब्लास्ट कर दिया गया जिसके कारण इनका रोटेशन थोड़ा स्लो होता हुआ, इसके कारण इन्होंने स्मोक करने का डिसीज़न लिया। जितने सारे स्मोक है, वो सारे के सारे फेंक चुके आगे, लेकिन टीम हाइड्रा को करना है बस इंतज़ार, क्योंकि उनको वो सर्कल भी मिल चुका है और क्लॉ के लिए यहाँ से सर्कल इंटर कर पाना बहुत डिफ़िकल्ट कवर्स नहीं है उनके पास और स्मोक के सारे अब ज़्यादा आगे तक नहीं जा सकते। कुछ समय तक आपको मौका मिलता है, लेकिन इस तरीके का ट्राई काफ़ी ज़्यादा बेटर अगर यहाँ पे चूकेंगे हाइड्रा आई थिंक वो गलत साबित हो सकता है। बट स्प्रे की बात करें, एक के बाद एक खिलाड़ियों को डाउन करते चले जा रहे टीम हाइड्रा चाहते हैं वो विनर विनर चिकन डिनर
वाओ। जी हाँ दस फिनिशेस वो ऑलरेडी निकाल चुके हैं और एफएफई के जो खिलाड़ी हैं उनको भी स्पॉट कर चुके हैं। फिनिक्स का भी वो जो फिनिश है वो सिक्योर किया जाएगा और अमन बहुत ज़्यादा लो ऑन एचपी और स्टार बॉय वो रहेंगे जो वो फिनिश लेकर के जाएँगे। स्टार बॉय के पास चार ऑलरेडी आ चुके हैं और अब एक टू we four की बैटल है। पीएमडब्ल्यू आईजीएल की बात करें, वो ग्रेनेड कुछ ज़्यादा ही देर तक उन्होंने वो कुक कर लिया।
no.
जेरेफ बचते हैं आखिरी खिलाड़ी एंड टीम हाइड्रा वो इस बर्फीले रेगिस्तान में भी इतनी आग तो बरसा चुके हैं कि टीम क्लॉ को भी मुश्किलें हो रही है और यहाँ पे जेरेफ को भी डाउन किया जाएगा। हाइड्रा लेकर के जाते हुए इस मुकाबले में एक चिकन डिनर, एक बड़ा चिकन डिनर, जहाँ पे स्टार बॉय के पास है पाँच फिनिशेस और साथ ही साथ हेल हाइड्रा पूरी तरीके से होता हुआ।